हेलो, नमस्ते, कैसे हो आप सब। मैं रूबी गुप्ता स्वागत करती हूँ आपका अपना चैनल Ruby Gupta vlog में। आज जो हम बनाने जा रहे हैं ये है बहुत ही हेल्दी हाई प्रोटीन युक्त सोयाबीन का डोसा। जी हाँ, बिल्कुल सोयाबीन का डोसा। और ये बहुत ही आसान है, इसे बनाना बहुत ही इजी है, बस थोड़ा टाइम लगता है और बहुत जल्दी हेल्दी और Tasty डोसा तैयार हो जाता है। तो चलिए आज हम बनाते हैं सोयाबीन का हेल्दी और हाई प्रोटीन युक्त डोसा। इसके साथ खाने के लिए हम बनाएंगे nariyalkichutney। इसके लिए हमें चाहिए एक कप मूंगफली। इसे हम लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। हमारी मूंगफली भून गई है। अब हम इसके छिलके निकाल लेंगे और इसे ग्राइंड करेंगे। इसके लिए हमें चाहिए वन फोर्थ कप दही, वन फोर्थ कप नारियल का बुरादा, दो हरी मिर्च, चार लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा पानी। जिसमें हमने दही लिया था वो उतना ही पानी हम ऐड करेंगे। हमारी nariyalkichutney आधी से अधिक तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। इसके लिए हमें चाहिए एक चम्मच तेल, आप घी भी डाल सकते हो, एक चम्मच राई, थोड़े से कड़ी पत्ते, थोड़ा सा सूखा हुआ लाल मिर्च। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप और भी डाल सकते हो। हमारा तड़का तैयार हो चुका है और हम इसे nariyalkichutney में मिक्स करेंगे। अब हम अपना डोसा तैयार करेंगे। इसके लिए चाहिए हमें एक कप सोयाबीन, एक टमाटर, दो सूखी लाल मिर्च, एक इंच तक अदरक का टुकड़ा, थोड़ा सा नमक। इसमें हम उतना पानी ऐड करेंगे जिससे हमारी जो भी चीज़ें वो डूब जाए और दस मिनट तक इसे बॉईल करेंगे, जिससे जो हमारा टमाटर है वो अच्छे से पक जाए और उसके छिलके निकल आए। छिलके निकाल के हम इन सब चीज़ों को भी छान के अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अब हमें चाहिए एक कप मैदा।
Third fourth cup चावल का आटा, वन फोर्थ कप दही, थोड़ा सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, एक चम्मच जीरा और जो हमने पेस्ट बनाया था सोयाबीन का वो भी इसमें मिक्स करेंगे। हमें थोड़े और पानी की ज़रूरत पड़ी है, इसलिए हम इसमें थोड़ा और पानी ऐड करेंगे। हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है और 10 मिनट के लिए इसे रेस्ट करने के लिए ढक के छोड़ देना है। 10 मिनट हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे बहुत सारे वेगीज, जिसमें आपका कैबेज, फाइन चॉप्ड कैबेज, पत्ता गोभी, फाइन चॉप्ड टमाटर, फाइन चॉप्ड प्याज, हरा धनिया, इन सबको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको पानी की नीड होती है तो इसमें और पानी ऐड करेंगे, जिससे हमारा बैटर थोड़ा ढीला हो जाए। अब हम एक तवा लेंगे और उस पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे और अब इस पर हम अपना बैटर डालेंगे और उसे अच्छे से फैलाएंगे। ज़्यादा पतला नहीं करना है हमें। एक साइड से हमारा डोसा तैयार हो चुका है सेक करके। हम दूसरी साइड से भी इसे सेकेंगे। शुरू में ये थोड़ा चिपकेगा, लेकिन जैसे जैसे तवा जलता जाता है तेल से, उतना अच्छा ये तैयार होता जाता है, इसलिए उसकी चिंता ना करें। हमारा डोसा तैयार हो चुका है। आप भी इसे बनाइए और खाइए। हाई प्रोटीन युक्त सोयाबीन का डोसा आपको कैसा लगा कमेंट में लिखिए। आपको ये रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel. Thank you so much.